आज देखो हमारे जादू के पिटारे में से क्या निकल रहा है। तो ये निकल रहे हैं बहुत सारे सीजनल प्लांट जो कि हम अपने गार्डन के लिए लेके आए, गार्डन को चमकाएँगे क्योंकि। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे My Mini Bagicha गार्डन में। तो ये लीजिए, हम टेरेस पे पहुँच गए और आज छुट्टी का दिन है। आज सैटरडे का ये वीडियो है। सैटरडे को हमने शूट किया था, जो कि हमारा छुट्टी का दिन होता है। संडे का छुट्टी का दिन बिल्कुल भी नहीं होता। तो बस बहुत सारे हैंगिंग बास्केट्स थी जिनको कि हमें फिल करना था कुछ प्लांट्स के साथ में। तो हैंगिंग बास्केट में मैं पिटोनिया लगाना सबसे ज़्यादा पसंद करती हूँ क्योंकि ये नीचे की तरफ हैंग करती है और बहुत ही सुंदर लगती है और बहुत सारे कलर आते हैं। और आप देख सकते हैं कि मेरे गार्डन में बहुत सारे हैंगिंग बास्केट है क्योंकि मुझे ये लगाना बहुत ज़्यादा पसंद है। इनसे बहुत ही खूबसूरती आती है गार्डन में। साथ ही आप देख सकते हैं कितने सारे कलर मेरे गार्डन में अब ऐड हो चुके हैं क्योंकि बोगनवेल में ब्लूमिंग आ चुकी है और बहुत ही सुंदर तरीके से ये खिल रहे हैं। और कुछ हम लेके आए थे ये क्राइसेंथेमम यानी गुलदाउदी के प्लांट। और कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊंगी कि हमें किस तरीके के प्लांट ख़रीदने चाहिए, कैसे प्लांट लगाने चाहिए। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी कि प्लांट ख़रीदते समय आप एक तो हेल्दी प्लांट ख़रीदें, दूसरा पूरे जिसके फूल खिल गए हों उस प्लांट को बिल्कुल भी ना ख़रीदें, क्योंकि जैसे आप कलियां बने हुए प्लांट को लेंगे तो वो आपको ज़्यादा आनंद देंगे, धीरे-धीरे फूल खिलेंगे और वो लॉन्ग टाइम तक खिले मतलब खिले रहेंगे आपके गार्डन में। अगर आप खिले हुए फूलों को लाते हैं तो वो बहुत समय से खिले होते हैं और आपके गार्डन में आने के बाद जब आप रीपॉट करते हैं तो वो ख़त्म हो जाते हैं, तो प्लांट आते ही ख़त्म हो जाता है, तो वो आपको आनंद बिल्कुल नहीं दे पाएगा। तो हेल्दी होने के साथ साथ पूरे प्लांट ब्लूम ना किए हों, मतलब फूल ना खिले हुए हों, इस तरीके के प्लांट आप ख़रीदें। और मैंने एक और चीज़ नोटिस करी है, जो वाइट कलर की पिटोनिया होती है ना, वो बहुत ज़्यादा बुशी होती है, तो एक साइड में सारी की सारी वाइट कलर की पिटोनिया लगाने वाली हूँ जो कि बहुत ही खूबसूरत लगती है। तो ये सारी की सारी पिटोनिया मैं हैंगिंग बास्केट के लिए लेके आई हूँ क्योंकि एक साइड की मेरी सारी हैंगिंग बास्केट के लिए प्लांट कम पड़ गए थे। और कुछ ना मैं जैसे वेजिटेबल के भी प्लांट्स लेके आई हूँ तो वो फुल बड़े हैं, जैसे कि मिर्च के प्लांट मुझे बहुत अच्छे से दिखे तो वो मैं ले आई हूँ। और इस तरीके से आप गार्डन में जैसे फूल और वेजिटेबल के प्लांट साथ में लगाइए तो जो बीज होती हैं फूलों पे अट्रैक्ट होती हैं और वो हमारे वेजिटेबल के प्लांट पे भी बैठेंगी तो काफ़ी अच्छा पॉलिनेशन हो जाएगा और फ्रूटिंग काफ़ी अच्छी होगी। तो ये भी एक पॉइंट है जिसे कि आप फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ मैं अपने गार्डन का वर्क दिखाते दिखाते आपको कुछ पॉइंट ऐसे शेयर करूँगी जो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होंगे।
और देखिए कितना सुंदर और क्राइसेंथेमम का कलर। और काम करते करते हमें चाय ना मिले, टी ब्रेक ना हो तो बिल्कुल मज़ा नहीं आता। और गार्डन में जब तक चाय ना पिए तो दिन नहीं बनता। तो बहुत ही अच्छी टेस्टी सी चाय पी और फिर काम में लग गए। तो ये वीडियो जो मैं आपको दिखाती हूँ वो पाँच से सात मिनट का ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन काम दो से तीन घंटे चलता है लगातार। और बहुत मतलब अच्छा लगता है मुझे, बिल्कुल स्ट्रेस फ्री होता है ये काम, क्योंकि बहुत आनंद देता है। जब हम सारे प्लांट लगा लेते हैं, उसके बाद जब गार्डन साफ़ करते हैं, क्लीन करते हैं, तो गार्डन लगता है बहुत ही खूबसूरत। चलिए ये तो अपनी पर्सनल बात हो गई। अब बताती हूँ प्लांट के बारे में। तो ये पेंजी प्लांट हम लगा रहे हैं। पेंजी प्लांट ये बिल्कुल ड्रॉप वैरायटी वाला है, मतलब छोटी वाली पेंजी के फ्लावर हैं ये, एक बड़े आते हैं और एक छोटे आते हैं। तो ये जो प्लांट है पेंजी प्लांट, आप छोटे से छोटे पॉट में लगाएँ, जिससे कि ये आपको बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा दिखाई देगा। पूरा प्लांटर जो होगा वो भर जाएगा। और अगर आप इसे बड़े प्लांट प्लांटर में लगाना चाहते हैं तो दो से तीन पौधे कम से कम लगाएँ, तभी ये खूबसूरत दिखाई देगा। तो यहाँ मैं बहुत छोटा प्लांटर है इसलिए एक ही पौधा लगा रही हूँ। और ये प्लांटर जो है वो कुछ समय बाद पूरा भर जाएगा और बहुत ही खूबसूरत दिखाई देगा। लास्ट ईयर भी मैंने ये वाली पेंजी लगाई थी। ये जो बिल्कुल बिल्कुल बटन जैसे फ्लावर होते हैं इसके छोटे-छोटे, और बहुत ही खूबसूरत कलर में आती है, बहुत ही प्यारे होते हैं। तो इसलिए मैं बहुत सारे प्लांट पेंजी के भी लेके आई हूँ। और अभी बहुत सारी वैरायटी जो है वो आने को रह गई है प्लांट्स की, क्योंकि कुछ धीरे धीरे आते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा विंटर होती है उसके बाद मिलते हैं। तो अभी जैसे विंटर की स्टार्टिंग है तो कुछ प्लांट मिल रहे हैं, कुछ प्लांट जब बहुत ज़्यादा विंटर आएगी तब मिलेंगे। तो कुछ प्लांटर्स मैं खाली रखूँगी जिससे कि मैं लगा सकूँ। और कुछ गेंदे के जो फ्लावर पहले से चल रहे हैं वो भी जाने वाले, क्योंकि इस बारी सबसे इतने सालों में तेरह से चौदह साल हो गए मुझे गार्डन बनाए, पहली बार ऐसा हुआ है कि मेरे जो गेंदे के प्लांट हैं वो बहुत अच्छे नहीं हुए। अब क्या रीज़न रहा इसका तो मैं नहीं जवाब दे पाऊँगी, सारी मतलब बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो जो गेंदे के प्लांट है वो बहुत अच्छे नहीं रहे। उसके बाद हमने जाफरी लगाई है, वो बहुत ही खूबसूरत हो रही है। तो चलिए ये सब प्लांट में चलता ही रहता है। और यहाँ देखिए तैयारी हो गई है हमारी फिर से हैंगिंग बास्केट के लिए लगाने की। तो काम ये जो गार्डन का होता है वो एक किसी जने का नहीं होता, हम दोनों मिलके करते हैं। और जिसको जो काम पसंद है वो वो काम कर लेता है। मुझे सेटिंग पसंद है और इनको प्लांट लगाना पसंद है, तो बस हम मिलजुल के जो भी हमारे पसंदीदा काम है वो हम कर लेते हैं गार्डन में। और अब हम आ गए हैं ऊपर वाले पोर्शन में, यानी टॉप वाले टेरेस पे, और उस पे जो कुछ प्लांट लगने थे वो हम लगा रहे हैं। तो यहाँ पे भी कुछ हैंगिंग बास्केट खाली रह गई थी और कुछ प्लांटर खाली पड़े हुए थे वो। और मेरा वेजिटेबल गार्डन भी इस बार बहुत अच्छा चल रहा है, जो कि मैंने शॉर्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करा है।
और ये जो हमारे पिटोनिया के प्लांट मैं लगा रही हूँ, बल्कि मैं सभी प्लांट को बोलूँगी जो कि विंटर के सीजनल प्लांट होते हैं तो ना उनमें ओवर वाटरिंग होनी चाहिए, ना वो अंडर वाटर में रहने चाहिए। अंडर वाटर में रहने के बाद भी ये तुरंत ही मुरझा जाते हैं और उसके बाद ये स्ट्रेस से बाहर बिल्कुल निकल नहीं पाते। तो आप पानी का विशेष ध्यान रखें और पानी ना ही इनमें ज़्यादा करना है, ना ही इनमें कम करना है। तो बस थोड़ी सी बातें ध्यान रखने वाली होती हैं। साथ ही इसकी जो मिट्टी होती है वो वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, जो इसका ड्रेनेज होल होता है वो प्रॉपर होना चाहिए, तभी आपके जो विंटर फ्लावर होंगे वो अच्छे ब्लूम करेंगे और लॉन्ग टाइम तक चलेंगे। और ये मेरे बेटे की शैतानी है जिसने ट्राईपॉड को ड्रोन बना दिया है और वो हाथ में उठा के चारों तरफ का वीडियो शूट कर रहा है। तो बस इतना ही आप लोगों के लिए, और वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। Okay friends, take care, bye.